दोस्तों, स्वागत है आपको आज की वीडियो में। आज की वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं कक्षा दस के संस्कृत विषय का चैप्टर नंबर वन, जिसका नाम है मंगलम। इस चैप्टर के सभी vvi objective question को इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको अच्छा लगेगा। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। आप भी कोशिश कीजिएगा, जितना आपसे बन बनता है वो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है पहला क्वेश्चन, इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा है उपनिषद के रचनाकार कौन है। आपके पहला चैप्टर का पहला क्वेश्चन है उपनिषद के रचनाकार कौन है। ए नंबर में महात्मा विदुर, बी नंबर में महर्षि वाल्मीकि, सी नंबर में महर्षि वेदव्यास और डी नंबर में कालिदास। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option number C. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? दो नंबर, मंगल पाठ के रचनाकार कौन है? मंगलम पाठ के रचनाकार कौन है? ए नंबर में महात्मा विदुर, बी नंबर में महर्षि वाल्मीकि, सी नंबर में महर्षि वेदव्यास और डी नंबर में कालिदास। तो इसका भी सही उत्तर हो जाएगा option number C. Option C इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए तीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। मंगलम पाठ में कितने मंत्र संकलित है? मंगलम पाठ जो है उसमें कितने मंत्र संकलित है? तीन नंबर का ए नंबर में दिया है दस, बी नंबर में आठ, सी नंबर में पाँच और डी नंबर में सात। तो इसका भी ऑप्शन नंबर सी सही है। तीन का भी ऑप्शन नंबर सी सही है। आगे बढ़ते हैं चार नंबर, अणु से छोटा कौन है? आकाश, आत्मा, परमात्मा, संसार। अणु से छोटा क्या है? तो अणु से छोटा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी आत्मा। अणु से छोटा क्या हो जाएगा? आत्मा। उसके बाद अगला फाइव नंबर क्वेश्चन है, किसकी जय होती है? सत्य, असत्य और आगे में लिखा हुआ है क्रोध, मोह। किसकी जय होती है? तो आप इसका उत्तर हो जाएगा सत्य की। हमेशा सत्य की ही जय होती है। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। छठा नंबर क्वेश्चन है, बहती नदी कहाँ मिलती है? छठा नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है बहती नदी कहाँ मिलती है? सरोवर में, नदी में, समुद्र में कि तालाब में? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी नंबर, यानी समुद्र में मिलती है। बहती नदी जाकर कहाँ मिलती है? समुद्र में मिलती है। अगला सात नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। जंतुओं के हृदय रूपी गुफा में स्थित है। जंतुओं के हृदय रूपी गुफा में स्थित है, क्या स्थित है? ठीक है, ए नंबर में तत्व, बी नंबर में शरीर, सी नंबर में देवता और डी में राक्षस। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सेवन का सही उत्तर हो जाएगा ए, तत्व।
आगे बढ़ते हैं आठ नंबर में। आठ नंबर में क्या कह रहा है? ब्रह्मा को प्राप्त करने के विषय में बताया गया है। ब्रह्मा को प्राप्त करने के विषय में किस में बताया गया है? कठोपनिषद में, ईशावास्योपनिषद में, श्वेताश्वतर में या मुंडक उपनिषद में? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डी, मुंडक उपनिषद में बताया गया। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? डी, मुंडक उपनिषद में बताया गया है। नौ नंबर में देवलोक का मार्ग किससे प्राप्त होता है? देवलोक का मार्ग किससे प्राप्त होता है? ए नंबर में सत्य, बी नंबर में असत्य, सी नंबर में क्रोध, डी नंबर में मोह। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सत्य से। देवलोक का मार्ग किससे प्राप्त होता है? सत्य से। आइए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन में दिया है दस नंबर में, सत्य से क्या प्राप्त होता है? सत्य से क्या प्राप्त होता है दस नंबर में? ए में पृथ्वीलोक, बी में नरकलोक, सी में देवलोक और डी में कोई नहीं। तो इसका हो जाएगा देवलोक। इसका क्या हो जाएगा? देवलोक। दस का क्या हो जाएगा? सी। ग्यारह का देखते हैं, मृत्यु को बस में कौन कर लेता है? मृत्यु को बस में कौन कर लेता है? मूर्ख या ज्ञानी या विद्वान, इनमें से कोई नहीं। मृत्यु को बस में कौन कर लेता है? ग्यारह नंबर का हो जाएगा क्या? सी नंबर, विद्वान लोग मृत्यु को बस में कर लेते हैं। बारह नंबर में देखते हैं, किसकी जय नहीं होती है? किसकी जय नहीं होती है? तो असत्य की जय नहीं होती है, तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, असत्य की जय नहीं होती है। आगे चलते हैं, आगे दिया है तेरह नंबर में, उपनिषद में किस महिमा का वर्णन किया गया है? उपनिषद में किस महिमा का वर्णन किया गया है? ए नंबर में स्व विषय की, परपुरुष की, देवपुरुष की कि परम पुरुष की? तो इसका उत्तर हो जाएगा डी। ठीक है, आगे देखते हैं चौदह नंबर में, उपनिषदों की संख्या कितनी है? एक सौ नौ, एक सौ आठ, एक सौ पाँच या एक सौ ग्यारह। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी। चौदह का क्या हो जाएगा? सी, एक सौ पाँच। ठीक है, आगे देख लेते हैं, आत्मा के गूढ़ रहस्य की किसमें व्याख्या की गई है? आत्मा के गूढ़ रहस्य की किसमें व्याख्या की गई है? ठीक है, ए नंबर में कठोपनिषद में, बी नंबर में ईशावास्य उपनिषद में, सी नंबर में श्वेताश्वतर में या डी नंबर में मुंडकोपनिषद में। तो पंद्रह का उत्तर क्या हो जाएगा? ए। पंद्रह का उत्तर क्या हो जाएगा? कठोपनिषद में। सोलह नंबर में देख लेते हैं, सोलह नंबर में दिया है परमात्मा की महिमा का वर्णन किस में किया गया है? परमात्मा की महिमा का वर्णन किस में किया गया है? कठोपनिषद में, ईशावास्य उपनिषद में, श्वेताश्वतर में, मुंडकोपनिषद में। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? सोलह का बी, सोलह का बी हो जाएगा ईशावास्य उपनिषद में, सोलह का हो जाएगा बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन है सत्रह नंबर में, ज्ञानी लोग और अज्ञानी लोग में क्या, ज्ञानी लोग और अज्ञानी लोग में अंतर किसमें बताया गया है? ज्ञानी लोग और अज्ञानी लोग में अंतर किसमें बताया गया है? कठोपनिषद में, ईशावास्य उपनिषद में, श्वेताश्वतर में, मुंडकोपनिषद में। तो सत्रह का हो जाएगा सी, सत्रह का हो जाएगा सी, श्वेताश्वतर में, सत्रह का हो जाएगा सी। अठारह का देखते हैं, सत्य का मुख किससे ढका हुआ है? सत्य का मुंह किससे ढका हुआ है? ए नंबर में तांबा से, बी नंबर में चांदी से, सी नंबर में लोहा से, डी नंबर में हिरण्य पात्र से। तो इसका उत्तर हो जाएगा सत्रह का, सॉरी अठारह का डी, अठारह का क्या हो जाएगा डी, हिरण्य पात्र से। उन्नीस नंबर और लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, सत्य का खजाना कहाँ है? सत्य का खजाना कहाँ है? पृथ्वीलोक, नरक लोक, देवलोक, इनमें से कोई नहीं। तो इसका हो जाएगा देवलोक। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।